नमस्का दोस्तों स्वागते आपको डामस्टन गेमिंग की एक एनादर वीडियो आपडेट्स में जहां पहले मैं बताने वाला हो आपको कुछ लिक्स अपडेट के बारे में जैसा की गोल्ड रॉयल क्या आने वाला है और उसके साथ बताने वाला हो सीजन 28 का एलाइट पास प्रक्षाइब के सारे तो दो सीजन 27 का जो एलाइट पास ता स्को मैंने पहले डिसाथ या अप्डेट कर दिया अपना लास्ट वीडियो में सीजन 27 के पूरे एलाइट पास का डिटेल प्रीडियोडर के डिटेल और उसके साथ बहुत सारे इक अपडेट की डाला हुआ सिक्रेट प्लान मिशन का भी डीटेल्स वहां पे दिया हुआ है तो अगर आपने वह आभी तक नहीं देखा तो आई बटन के ग्लिक करके सिजन 27 का जो अप्डेट से वह देखनो और उसके साथ आपको मिलेंगे इस वीडियो में कुछ इस तरह से आएगा कि वन के लाइक सुने पे रेंडम ली एक सब्सक्राइबर को हम करेंगे एलाइट पास्काइब और सिजन 28 का एलाइट पास्काइब तो उसके लिए दोस्तों क्या करना पड़िए तो मैं पहले ही बताया आपको हर वीडियो में बता सब्सक्राइब कर लो और उसके साथ करना यह है के आपका यूँआई जो है कॉमेंट आप खुछ भी करो उसके साथ दूआई इंसे करो हर एक कमेंट में इवाई इंसन ओना चाहिए तभी आप इलिजिवल हो इस तुनाब इस यूँवे में सामीशन होने के लिए तो चले वीडियो के आगे के तरफ चलते हैं यूए के बार में बता लिया तो बताएंगे अभी गोल्रोयल के बार कुछ इस तरह से आने वाला है आपके स्क्रीन के ऊपन ये वला बंदल आने वाला है बुट अब तो कुछ खांस नहीं है लेकिन फूर के लिए तो अच्छा ही है अगर आप लेना चाहते हो तो अगर नहीं लेना चाहते हो तो कोई बात नहीं है तो दोस्तों तो चलिए वीडियो के आगता बढ़ते हैं सीजन 27 के बाद 28 सेप्टेमर में एलाइट पास आने वाला है सेप्टेमर 2020 में उसको कैसा देखने को मिलेगा और उसके या प्राइस तो पहला आपको देखने को मिलेगा एक मेल वांडे मेल वंडेल कुछ इस तरह आगा जो कुछ इस तरह दीख रहा है और अच्छा ही लगेगा आपको कैसा लगा कॉमेंट सेस्टों में बताईए और उसके बाद आने वाला एक डेविल फिमेल बंडल है फिमेल बंडल तो मुझे बहुत पसंदा है इसका कलर रेंज कुछ योलो के साथ वाइट का रेंज है तो कुछ इस तरह का दिखेगा दूस्तों यह देखें और इसका हैस्टायल भी बहुत अच्छा है बंडल तो बता हो उसके साथ आएगा एम फाइवन डेट का डेविल स्कीन जो की इस एलाइट पास का एक सबसे बड़ी एट्रक्शन है क्योंकि सी एस रेंग सी एस में जो खिलते हैं सी एस में एंफाइवन डेट का स्कीन बहुत उमयजा देने वाला है तो देखें दोस्तों के डेव दोस्तों का जो मैं पाता था उसको फॉलोगात रहे न और देविल एंफाइवन डेट का जो सीङन है वो देख लो आपके स्क्रीण के तो कुछ ऐसा दिख रहा है रेड और वाइट का स्कीन और उसके साथ ब्लैक का हैंडल बहुत हीमाजा देने वाला है तो दो अब जाने एक तम से मतला फाड हुए है यह लेवल वान का बेकपक है मुझे लग रहा है बेकपक से ज्यादा ही बड़ा होने वाला है इस बैकपक तो सायद यह तकलीब दे सकते है प्लेयर्स को लेकिन फिर भी बहुत मज़ा देने वाला है और उसके साथ बात करेंगे गेविल पैन स्क के बारेमें इसलिए बात करेंगे क्योंकि इस बार का न kilometers में खासियत घासित् DAY के यह के इसमें आपको मिलेंगे माल्टी कलर है मैं यह लो के उपर उधर से रिडिट थे मल्टी कलर गड़घक्पक अपको देख की अपको देखने को मिलेगा इसके नोगों आ में तो पहले सोचा थे कोई नई फेजो की स्कीन दे रहा है जो एक नाइव आता है जो आम नाइव बहुत में के लिए फिर मैंने देखा इसमें सब्वोर तो बहुत ही छोटा सब्वोर एंच और यह भी सहद बहुत ही अट्रक्शन क्रेट करेंगा इस आएप पास में तो उस इसके साथ बात करते हैं अभी डेविल्स कार स्कीन के बारे कार स्कीन जो है ए देख लो दोस्तों ए पानी में चलने वाला गारी है वाई साला पानी में चलेगा यह योलो रेड और वाइड का कॉमिनेशन बहुत ही फाडू लागेगा तो इसका भी वीडियो में आपको बना के दिखाऊंगा कि कैसा लगता है और उसके साथ चलिए सुरू करते हैं पैरेंग की स्कीन के तो पैरेंग का स्कीन दे रहा है योलो के वाला पैराशूट है जो कि देखने को बहुत ही मज़ा आने वाला है तो आपके स्क्रीन पर ओभी दिखा देते हैं यह वाला है पैराशूट बहुत ही फाडू है पैराशूट जो कि बहुत ही मज़ा देने वाला है आस्मान की उजाई उपार तो दस्तों इलेट परस का हो रूदं हिस से Abend बात है अगले चौंप में बताओं हम भी बहुत सारे तेंप सब्सक्तिटर्ट करें तो इंग्जास करणाई है कि पर तेंट के हैं है रिए तेंगों को यहां और तबते के लिए जाय हिंद जाय वारत